इलर्टिंग के जरियन और जवान नसल में तक्नीकी महारतों को बढ़ाने के लिए वर्चुल यूनिवर्सिटी आफ पाकिस्तान और नेप टेग के मावेन M.O.U. साइनिंग सिर्मनी का एहतमाम किया गया इस मौके पर महमाने खसूसी फेडरल मिनिस्टर आफ एजूकेशन नेशनल हार्मनी एंड यूट अफेर्स मदद अली सिंदी का पुर्जोश खेर मगदम किया गया तक्रीब का आगास तलावत कुरान पाक से किया गया रेक्टर वर्चल यूनिवरसिटी ऑफ पाकिस्तान प्रोफेसर डॉक्टर अर्शिद सलीम भटी ने कहा हम उन बचों को जो के बड़ी यूनिवरसिटीज में नहीं आ सकते फीस नहीं दे सकते या अपने खांदान या अपने शहर को नहीं छोड़ सकते किसी वज़ा से वालते हैं का ख्याल रखना होता है फैमली का ख्याल रखना होता है तो क्यों न हम क्वालिटी एज्यूकेशन को उनके पास उनके घरों में ले जाएं और हमारी ये दिली खौहिशती कई सालों से कि हम नेफटेक या टेफटा के साथ मिलके काम करें बाद अजां ए लेर्निंग की एहमियत को जागर करते वे एग्जेकेटिव डिरेक्टर नेफटेक मुहम्मद आमर जान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा नेफटेक जी फैडल गड़कर मेंम नेफटेक या वन aft दी जी कमीशन जो ककि टेक्निकल ट्रेइन को रेगलेट करते और तमाम पाकस्तान में जो सेक्टर है, including public सेक्टर और प्राइविट सेक्टर, दोनों सेक्टर को रेगुलेट करना, पर्मोट करना, टेविट से रेलेटेड पॉलिसी बनाना और कोशिश करना कि पाकिस्तान में एंप्लाइबिलिटी जैदा हो और इसमें दोनों चीज़ें शामिला है, domestic employment भी और overseas employment भी. इस मौके पर वर्चूल इनिवर्सिटी की काविशों को सराहते हुए महमाने कसूसी मदद अली सिंदी ने कहा, बहुत शुक्रीब के एक्तिताम पर वर्चूल इनिवर्सिटी की जानिब से महमाने कसूसी और एक्जेक्टिव डिरेक्टर नेप्टेक को सवीनियर पेश किया गया.